तो बात करते हैं ऐलमुनियम की ऐलमुनियम का स्क्रैप का क्या रेट है इस बारे में आपको जानकाजी देता हूँ ऐलमुनियम में जो स्क्रैप का जो रेट है जो सिल्लिया होती है वो आप सिल्ली देखेंगे सिल्ली का रेट यह होता है जो नीचे स्क्रीन पर चलता रहेग यह शिलिका आज का रेट है और यह PLUS में रहता है. अब बात करते हैं हम wire scrap की. जो अपना motor scrap होता है, जो रसी की तरह निकलता है या हम ACSR की material की बात कर लें, वो जो scrap होता है, वो भी उसका अलग rate होता है. उसको wire scrap बोलते हैं. उसका रेट भी आपको नीचे मिल जाएगा ये भी प्लस चल रहा है अब बात करते हैं चदरी की तो चदरी का रेट आपको नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा अब बात करते हैं पुर्जे की तो पुर्जा भी आपको नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा और और अब बात करते हैं बरतन की, बरतन चद्री बोल देते हैं, यह सारी कटगरी आ जाती है, शीट वगेरा आ जाती है, तो यह आपको प्राई नीचे बिल गए Ciao Prime was. है SD जो बोलते हैं हम लोग Solid उसका राज का रेट यह है और जो स्क्रैप होता है स्क्रैप मतलब आर्मिचर बोलते हैं जिसको आर्मिचर में जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता चुकों काफी वीडियो में आज आता है कैटेगरी जैसे वायर के निदर से निकला हुआ हो गया कोपर के पाइप हो गए कोपर के बरतन हो गए यह सब आर्मिचर कैटेगरी में चलता है और बात करते हैं हम लाल माल की तो लाल माल जो होता है यही सब लाल माल भी होता है लेकिन यह फ्रेश होता है इस पे कोई डश्ट लगावा नहीं होता है कुछ नहीं होता है तो यह फ तो नया Scrap है नय मतलब चोटे मोटे टुपड़े होते हैं पर नए होते हैं वो न्यू MS में चलता है तो MS का नए का यह रेट है अब बात करें हम ओल्ली की तो और स्क्रैप में यही सब चीजे होती हैं जिससे सारी चीज़े इखटी हो गई पुरानी होती है पर जैसे पुराने स्र हो गई एंगल हो गई या अपना चोटे-मोटे आप ज थो फिसो इंट तो सबने दोगों का यह रच चलता का और थीरस की तो 50rus 304 की यह काटकरी होती है इस इस होता है और 309 यह 309 का यह रेट होगया और 210 की इनपराई के ऊपर उसका करते हैं तो 310 यह वालरा प्रैज हरूरां अबॉधु शुरा प्रैज हरा लोकेश चल रहा है और में भूठकव्टरी हरे प्राइस यह चलना है कि तो निखिल का प्राइस है वह यह चलना है मैlez को अब बात करते हैं तो अब बात करते हैं जिंक की तो सिलली का च्राइस है लो में melhor का प्राइस यह और अब मैं आको थोड़ी सी जांकारी देता हूं यह जो राच प делает तो आगे से मेरा यही चैनल रहेगा इसको सब्सक्राइब करके रखें और इसमें जो बैल आइकन है उसको दबा के रखें ताके आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और उपरवाला सबकी मदद करें सबको कुछ रखें धन्यवाद